Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हिंदी का 50 महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो आपका Bihar police fireman exam 2021 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप लोग को पता है फ्रेंड्स कि Bihar police fireman exam का जो सिलेबस में चेंज किया गया है, अभी जो प्रश्न रहेंगे सभी मैट्रिक लेवल के रहेंगे फ्रेंड्स। तो उसी सिलेबस के अनुसार मैं पहले भी वीडियो प्रोवाइड करा चुका हूं फ्रेंड्स, और आज जो भी 50 प्रश्न हिंदी का है वो बिल्कुल सिलेबस के अनुसार है। देखिए सिलेबस भी मैं आप लोग को प्रोवाइड करा दिया हूँ फ्रेंड्स, अपने वेबसाइट पर भी और बार बार मैं बताते रहता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा देख लेते हैं कि अभी तक मैंने क्या क्या आप लोग को पढ़ा चुका हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए आपका ध्वनि, शब्द एवं पद, संज्ञा, लिंग, वचन, आपका यहाँ तक मैं ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो भी बनता था इससे आप लोग को मैं पढ़ा चुका हूँ। ये सभी यूट्यूब पर भी है फ्रेंड्स, और साथ साथ में वेबसाइट पर भी आपको पोस्ट बना करके प्रोवाइड करा दिया हूँ। तो आज के वीडियो में प्रश्न जो मैं उठाया हूँ फ्रेंड्स, आपका कारक से होगा, सर्वनाम से होगा, विशेषण से, क्रिया विशेषण से और क्रिया से, ठीक है। तो इतने टॉपिक से 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को मैं आप लोग को प्रोवाइड कराऊंगा फ्रेंड्स। तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, और ये सभी 50 प्रश्न आपका कल तक फ्रेंड्स वेबसाइट पर भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो जो स्टूडेंट आप रिवीजन करना चाहते हैं इन सब प्रश्नों को तो यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, नहीं तो वेबसाइट का लिंक नीचे दिया हुआ है, वहां पर जाकर करके आप इसको रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं। इसके बाद में फ्रेंड्स आपका टोटल कितना है, आपका 17 टॉपिक है इसमें। तो आज हम लोग तो आपका 10 टॉपिक था, यानी 7 टॉपिक और बचा हुआ है, तो इसका भी मैं आपको करवा दूंगा। यही है आपका नया सिलेबस में हिंदी पढ़ने पाठ्यक्रम देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपका यही है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए आज कारक से हम लोग शुरू कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो कारक के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, थोड़ा सा वक्त दे फ्रेंड्स। देखिए क्वेश्चन को टाइप करने में फ्रेंड्स, उसके बाद में पीडीएफ बनाने में और वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करें, और जो पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखिए हिंदी में कारकों की संख्या 8 मानी गई है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि हिंदी में कारकों की संख्या टोटल कितनी है, तो याद रखिए कितनी है, टोटल 8 है। कौन कौन है उसका चिन्ह भी याद रखिए, क्योंकि इसी से आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनेगा। तो देखिए कर्ता, कर्ता का जो चिन्ह है क्या ने है, कर्म का जो है जो मुख्य रूप से चिन्ह क्या है तो को है, करण से है जो इसका चिन्ह है जो क्या है से के द्वारा है, अपादान का है जो क्या है फ्रेंड्स तो इसका से है, अधिकरण का क्या है तो में और पर है, ठीक है। अधिकरण का क्या है में और पर है, संप्रदान का जो चिन्ह है क्या है को और के लिए है, संबंध का चिन्ह क्या क्या है तो का है, की है, के है, रा है, री है, रे है, ना है और ने है, ये संबंध का हो गया। उसके बाद में संबोधन, संबोधन का चिन्ह क्या है फ्रेंड्स ए है, हे है, अरे है, ओ है। ये आपका 8 कारक था, सभी का चिन्ह यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सभी याद रखिए, कर्ता ने कर्म को करण से, अपादान से, अधिकरण में पर, संप्रदान को के, के लिए, संबंध का के की, रा रे री ने ना, और संबोधन के ए हे अरे ओ, ये आपका 8 चिन्ह है, ठीक है। तो आपको कारक याद हो गया होगा फ्रेंड्स कि कितने टोटल 8 है, कौन कौन है यहाँ पर लिखा हुआ है। अब चलिए देखिए यहाँ से पढ़ते हैं, इस तरह से आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाएगा।
किस वाक्य में अपादान कारक है, ठीक है। तो अपादान कारक किसमें आप लोग गेस करते चलिए। पहला का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हिमालय से गंगा निकलती है। देखिए अपादान कारक का जो चिन्ह होता है क्या होता है, से होता है फ्रेंड्स, और इसमें क्या होता है, अलगाव का बोध होता है। देखिए हिमालय से गंगा निकलती है यानी कि इससे जुदाई हो रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा, अपादान कारक। जैसे पेड़ से पत्ते गिरते हैं तो कौन सा कारक हो जाएगा उसमें, अपादान कारक हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स जो मैं बता रहा हूँ कोई ज़रूरी नहीं कि आपका हूबहू यही क्वेश्चन पूछा जाए, लेकिन जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आप जरूर आ सकते हैं। जैसे कि मैं घर, सीता घर से बाजार जाती है तो इसमें भी अपादान हो जाएगा, हिमालय से गंगा निकलती है इसमें अपादान हो जाएगा, पेड़ से पत्ता गिरता है तो इसमें अपादान होगा, जिसमें आपका जुदाई होता हो, वियोग होता है, उसमें अपादान कारक हो जाएगा। तो कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा फ्रेंड्स, कोई जरूरी नहीं कि हूबहू यही प्रश्न पूछा जाए, ठीक है। तो चलिए सवाल नंबर दो को देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपका था फ्रेंड्स चाकू से फल काटता है, इसमें भी से का चिन्ह लगा हुआ है, ठीक है। मोहन से अब सहा नहीं, इसमें लगा हुआ है। तो देखिए चाकू से फल काट रहा है तो यहाँ इसका किसका होगा, करण का हो जाएगा, ठीक है। किसी औजार के द्वारा, इंस्ट्रूमेंट के द्वारा जब प्रयोग होता है फ्रेंड्स तो आपका उसमें करण हो जाता है। देखिए करण का भी चिन्ह है जो आपका से है और के द्वारा है, ठीक है। देखिए से और द्वारा है, तो इसमें देख सकते हैं आप कि देखिए इसको भी कर सकते हैं, चाकू से फल काटो यानी चाकू के द्वारा फल काटा जा रहा है, तो इसमें हो जाएगा आपका करण से हो जाएगा, लेकिन हिमालय से गंगा निकलती है तो इसमें अपादान कारक हो जाएगा। तो इस तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। चलिए सवाल नंबर दो को देखते हैं। सवाल नंबर दो है, और साढ़े आठ बजे मैं लाइव क्लास आऊँगा फ्रेंड्स, तो आप लोग प्रत्येक दिन जरूर जुड़िएगा लाइव क्लास, ठीक है। सवाल नंबर दो आपका है कि साधुओं की संगति से बुद्धि सुधरती है, इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है। तो दो नंबर सवाल का इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी, करण कारक का हो जाएगा, क्योंकि इसमें आपका जुदाई नहीं हो रहा है और इसमें साधुओं की संगति से यानी द्वारा हो रहा है, तो यानी इसका राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा, करण कारक हो जाएगा, ठीक है। दो का right answer option number B हो जाएगा, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सवाल नंबर तीन को देखिए कि के लिए किस कारक का चिन्ह है, तो के लिए किस कारक का चिन्ह है डायरेक्ट पूछा भी जा सकता है। तो तीन का करेक्ट आंसर होगा संप्रदान के लिए इसका चिन्ह है, ठीक है। संप्रदान का जो चिन्ह होता है क्या होता है, के लिए होता है। सवाल नंबर चार को देखिए। सवाल नंबर चार आपका है, मेरे घर से आपका घर पाँच किलोमीटर दूर है, इस वाक्य में घर में कौन सा कारक है। तो देखिए यहाँ पर मेरे घर से आपका घर, बीच में आपका क्या हो रहा है, डिस्टेंस हो रहा है, जुदाई हो रहा है, अलगाव हो रहा है। तो चार का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अपादान कारक। तो इस तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा फ्रेंड्स, तो कैसा भी प्रश्न पूछेगा बना दीजिएगा। चलिए सवाल नंबर पाँच को देखते हैं। सवाल नंबर पाँच आपका है कि रवि दूध को पी रहा है, इस वाक्य में कौन सा कारक चिन्ह है। तो देखिए इसमें रवि दूध को पी रहा है, तो पांच का जो करेक्ट आंसर होगा कर्म कारक हो जाएगा, ठीक है। रवि पी रहा है तो किसको पी रहा है, इसमें कर्म आ रहा है फ्रेंड्स, अब दूध को पी रहा है तो कर्म कारक हो जाएगा। पांच का right answer option number A हो जाएगा। सवाल नंबर छह को देखिए। सवाल नंबर छह आपका, राम ने लता को अपनी कलम दे दी है, इस वाक्य में को किस कारक का चिन्ह है। अब देखिए राम ने लता को अपनी कलम दे दी है, तो छह नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, संप्रदान हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कहिएगा को चिन्ह में संप्रदान कैसे होगा, तो को का भी आपका संप्रदान का भी होता है, को और के लिए होता है फ्रेंड्स। तो राम ने लता को दे दिया, यानी किसके लिए, के लिए दे दी है, तो किसके लिए दे है आपका, तो राम ने लता के लिए अपनी कलम दे दी है, तो यहाँ पर संप्रदान हो जाएगा। छह का correct answer option number C हो जाएगा। सवाल नंबर सात को देखिए, सवाल नंबर सात है वह अगले साल आएगा। देखिए इसमें आपका काल अवधि का बोध हो रहा है, इस वाक्य में कौन सा कारक होगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब प्रश्न फ्रेंड्स याद कर ले। सात का करेक्ट आंसर हो जाएगा अधिकरण कारक हो जाएगा, ठीक है। वह अगले साल आ रहा है, जब पीरियड आए फ्रेंड्स आपका और साल अवधि का बोध हो तो इसमें करण अधिकरण कारक हो जाता है। सात का right answer option number C हो जाएगा। नोट्स में लिखा हुआ देखिए यहाँ पर कि अधिकरण का चिन्ह क्या होता है, में और पर होता है। क्रिया का स्थान संबंधी, ठीक है, क्रिया का स्थान संबंधी और काल संबंधी आधार होता है। तो देखिए यहाँ पर काल संबंधी हो रहा है फ्रेंड्स आपका, कह रहा है कि वह अगले साल आएगा, इस वाक्य में कौन सा कारक हो जाएगा, तो अधिकरण कारक हो जाएगा, सात का सी हो जाएगा। आठ नंबर सवाल को देखिए, इन फूलों का रंग बहुत सुहावना है, इस वाक्य में का किस कारक का चिन्ह है, चलिए बताइए, इसमें गेस करिए आठ का क्या होगा। तो देखिए इन फूलों का रंग संबंध बता रहा है, एक रिलेशन बता रहा है फ्रेंड्स, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संबंध कारक का उदाहरण है। सवाल नंबर नौ को देखिए, सवाल नंबर नौ आपके सामने है कि वह अपने वर्ग में सबसे तेज है, इस वाक्य में में किस कारक का चिन्ह है, वर्ग में करा है तो किसका था, गेस करें नौ का, नौ का राइट आंसर हो जाएगा अधिकरण। अधिकरण में होता है में और पर होता है, ठीक है, तो अधिकरण कारक का चिन्ह है, तो इसके ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर दस को देखिए, सवाल नंबर दस है आपका फ्रेंड्स, राम ने रावण को अंततः मार डाला, इस वाक्य में को किस कारक का चिन्ह है, तो नौ आपका दस नंबर सवाल का क्या हो जाएगा, इसमें आपका कर्म कारक हो जाएगा, ठीक है, कर्म का ही होता है ना, तो सवाल नंबर दस का right answer option number A हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर ग्यारह को देखिए, भूखे को भोजन दो, इस यहाँ पर वाक्य होगा, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर बात नहीं, इस वाक्य होगा, ठीक है, इस वाक्य यहाँ पर होगा वाक्य। तो भूखे को भोजन दो, इस वाक्य में कौन सा कारक है, गेस करिए, करण कारक, अधिकरण कारक, संप्रदान कारक या तो कर्म कारक होगा। ग्यारह नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, तो ग्यारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, संप्रदान कारक हो जाएगा। देखिए भूखे को भोजन दो, यहाँ पर तो को आ रहा है, लेकिन भोजन किसके लिए दिया जा रहा है, के लिए के अर्थ में बोध रहा है, तो भूखे को, ठीक है, तो भोजन भूखे को, भूखे को भोजन दो, यानी कि भोजन किसके दिया जा रहा है, किसके लिए, तो भूखे के लिए, तो यहाँ पर संप्रदान हो जाएगा। तो इस सब देखिए प्रश्न आपको याद करके रखना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि यहाँ पर हम को देखें और कर्म कारक मार दिए। तो देखिए भूखे को भोजन दो, इस टाइप का आपका सवाल पूछा जाएगा। तो भूखे को भोजन दो यानी किसी के लिए भोजन दिया जा रहा है नहीं, के लिए संप्रदान, इसका करेक्ट आंसर होगा ग्यारह का सी हो जाएगा। बारह नंबर सवाल को देखिए, करा है कि निशा रवि से बड़ी है, इस वाक्य में किस कारक का चिन्ह है। चलिए निशा रवि से बड़ी है तो बारह का क्या हो जाएगा, इसमें संबंध बता रहा है ना, निशा रवि से बड़ी है या छोटी है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर तेरह को देखिए। तेरह नंबर सवाल है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए कुछ प्रश्न थे जो कारक से, अब देखिए आप यहाँ पर से आगे आपका सर्वनाम से आ रहा है, तो संज्ञा के स्थान पर जो प्रयुक्त होता है शब्द उसे क्या कहते हैं, तो सर्वनाम कहते हैं। अब जैसे देखिए मोहन एक लड़का है, वह ईमानदार है, तो मोहन एक लड़का है लिखे और उसके बाद जो लिख रहा है वह ईमानदार है, तो देखिए मोहन के जगह पर क्या आ रहा है, वह आ रहा है, तो यही जो आपका सर्वनाम हो गया। तो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहते हैं, तो उसे सर्वनाम कहते हैं। जब हम देखिए किसी पर लेख लिखते हैं फ्रेंड्स, तो इसमें सर्वनाम का बहुत प्रयोग होता है। ठीक है, जैसे कि आप मोहन के बारे में लिख रहे हैं लेख या तो सोहन के बारे में, तो सोहन एक अच्छा लड़का है, वह काम करता है, वह ईमानदार है, ठीक है, वह नौकरी करता है, वह पैदल घर से जाता है, तो यहाँ पर जो वह का प्रयोग कर रहे हैं किसके, संज्ञा मोहन के बदले कर रहे हैं, तो यही सर्वनाम हुआ। तो तेरह का correct answer option number D हो जाएगा। सवाल नंबर चौदह को देख, हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर चौदह देखें। सवाल नंबर चौदह आप लोग के सामने है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हमने कारक से बहुत सारे प्रश्न देखे, अब सर्वनाम से देखते हैं। तो सर्वनाम के कितने भेद होते हैं जान लीजिए, गेस करिए इसका राइट आंसर क्या होगा। चौदह नंबर सवाल का right answer option number D होगा। ठीक है, यानी कि छह भेद होते हैं, ऑप्शन नंबर सी। या छह भेद कौन कौन है फ्रेंड्स, इसको देख लेते हैं। पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम, तीसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, चौथा संबंधवाचक सर्वनाम और पांचवा है प्रश्नवाचक सर्वनाम और छठा है निजवाचक सर्वनाम। देखिए इसको इसी से आप समझ सकते हैं। जैसे पुरुषवाचक सर्वनाम में क्या होगा, जिसे आपका जैसे मैं हो गया, तुम हो गया, ठीक है, वह हो गया, ये सभी है जो पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आएगा। उसके बाद निश्चय, निश्चय वाचक सर्वनाम, तो निश्चय जैसे निश्चितता का बोध हो, तो जैसे कि यह, ठीक है, यह है जो आपका यह, यह कलम, तो ये निश्चितता का बोध कर रहा है, तो निश्चयवाचक हुआ। अनिश्चयवाचक जैसे कोई, कौन, इस कोई, जैसे कुछ, ये अनिश्चयवाचक यानी कुछ रुपया दो, इससे क्या है, अनिश्चितता का बोध होता है, तो कुछ है जो आपका क्या हो जाएगा, निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। उसी तरह से संबंधवाचक सर्वनाम है, फिर प्रश्नवाचक सर्वनाम जैसे कौन आ रहा है, कौन जा रहा है। निजवाचक सर्वनाम जिससे आपका निजता का बोध हो, जैसे स्वयं हो गया, ठीक है, ये स्वयं है जो आपका निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। तो इस सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं फ्रेंड्स, छह प्रकार के होते हैं, याद रखिएगा। अब चलिए इससे संबंधित सवाल को देखते हैं कि पुरुषवाचक सर्वनाम कितने होते हैं। तो सर्वनाम के छह भेद हैं, उसमें आपका पुरुषवाचक, तो पुरुषवाचक के भी कितने भेद होते हैं ये भी याद रखना पड़ेगा आप लोग को। तो पंद्रह का correct answer option number B हो जाएगा। पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, तो तीन भेद होते हैं। कौन कौन होते हैं फ्रेंड्स देख लीजिए, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। तो देखिए मैं और हम, ये हो गया उत्तम पुरुष, तू, तुम, आप, ये हो गया मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष में वह, यह, आप, ये सभी जो किसका उदाहरण है, ये सभी है जो फ्रेंड्स आपका किसका है, आपका पुरुषवाचक सर्वनाम का उदाहरण, ठीक है। पुरुषवाचक सर्वनाम भी तीन प्रकार के होते हैं, लेकिन ये सभी आ जाएगा आपका किसका, पुरुषवाचक के अंतर्गत आता है। तो उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष याद रखिएगा।
चलिए सवाल नंबर सोलह को देखिए कि बोलने वाले के लिए जिन सर्वनाम का प्रयोग होता है उन्हें क्या कहते हैं। चलिए जो बोलता है उसको क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तो आप लोग को गेस करें इसका, तो उसे उत्तम पुरुष कहते हैं, ठीक है। उत्तम पुरुष में कौन कौन आता था, मैं, तुम, वह, ये सभी आ रहा था उत्तम पुरुष में, ठीक है। सॉरी मैं आ रहा था उत्तम पुरुष में, यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स, मैं और हम आ रहा था, सॉरी मैं और हम, ये आ रहा था मैं और हम, तो मैं और हम है जो क्या है उत्तम पुरुष में है। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि बोलने वाले के लिए जिन सर्वनाम का प्रयोग होता है उसे उन्हें क्या कहते हैं, तो इन्हें उत्तम पुरुष कहते हैं। सोलह का right answer option number B होगा। तो इस उत्तम पुरुष के अंतर्गत कौन कौन है, मैं और हम। चलिए अगला सवाल है, निश्चयवाचक सर्वनाम निम्न में से कौन सा है, निश्चयवाचक। चलिए इसमें गेस करिए, तो सत्रह का भी मैंने बताया था निश्चयवाचक का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। यह, यह है जो क्या है निश्चयवाचक सर्वनाम है, ठीक है। कुछ है जो अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, कौन है जो क्या है फ्रेंड्स, प्रश्नवाचक सर्वनाम है, ठीक है। इस तरह से याद रखिए। तो सत्रह का right answer option number C हो गया। अठारह नंबर सवाल को देखिए, अठारह नंबर सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। अब गेस करिए इसमें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा हो जाएगा, तो देखिए इसमें हो जाएगा कोई, कोई मतलब कोई निश्चितता तो नहीं बता रहा है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर उन्नीस को देखिए, उन्नीस नंबर सवाल है निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है। इतना वाक्य दिया हुआ है फ्रेंड्स, चार आप वाक्य दिया हुआ है, इसमें एक वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है, तो उन्नीस का right answer option number D हो जाएगा। मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, इसमें है जो सर्वनाम का तेरे यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है फ्रेंड्स। मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा ये गलत है, ठीक है। मैं तुमको या दूंगा आपको यहाँ पर कह सकते हैं, मैं आपको एक घड़ी दूंगा तो चलेगा फ्रेंड्स, मैं तेरे को, तेरे है जो आपका कोई सर्वनाम इसमें नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी उन्नीस का करेक्ट आंसर है। बाकी वह स्वयं यहाँ नहीं आना चाहिए, स्वयं यहाँ ये सही है, आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ, मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी, ये सभी में सही सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, लेकिन इसमें नहीं इस प्रयोग हुआ है। तो इस टाइप से आपका प्रश्न पूछा जा सकता है, किसी भी तरह से घुमा के पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, बस कॉन्सेप्ट क्लियर रखें। बीस नंबर सवाल है संबंधवाचक सर्वनाम बताएं, तो इसमें संबंधवाचक सर्वनाम कौन होगा, चलिए बताएं बीस का, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि यह वही लड़का है जो हमें मदद किया था, तो इसमें संबंधवाचक सर्वनाम का हो गया आपका जो, ये इसका चिन्ह हो गया फ्रेंड्स, ये आपका जो है जो आपका संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी बीस का करेक्ट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर इक्कीस को देखिए, आप किसी को भेजिए नहीं मैं स्वयं आ जाऊंगा, इस वाक्य में स्वयं किस सर्वनाम का उदाहरण है। चलिए अभी मैंने बताया था स्वयं किसका हो जाएगा, इक्कीस का राइट आंसर निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण हो जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर बाईस को देखते हैं। अब देखिए यहाँ हो गया फ्रेंड्स, अब विशेषण के बारे में जान लेते हैं। तो विशेषण किसे कहते हैं थोड़ा सा देख लेते हैं शॉर्ट में। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं, ठीक है। जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं।
अब देखिए जो शब्द विशेष विशेषता बताता है उन्हें विशेषण कहा जाता है, और जिस जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे क्या कहते हैं, विशेष विशेष कहा जाता है, ठीक है। तो देखिए जो शब्द विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं, और जिसकी विशेषता बताई जा रही है उसे क्या कहते हैं, विशेष कहा जाता है, ठीक है। अब जैसे देखिए उदाहरण में, मनोहर एक होनहार लड़का है। यहाँ पर यहाँ पर देखिए किसका विशेषता बता, होनहार है जो लड़का का, मनोहर का विशेषता बता रहा है, तो होनहार यहाँ पर क्या है, विशेषण है। और लड़का है जो क्या हो जाएगा, लड़का का विशेषता बता रहा है ना, तो ये विशेष हो गया। पता चल गया होगा फ्रेंड्स। जैसे मनोहर एक होनहार लड़का है, ठीक है, तो होनहार है जो आपका विशेषण हो गया, क्योंकि ये लड़का का विशेषता बता रहा है, और लड़का का विशेषता बता रहा है तो लड़का हो जाएगा, विशेष हो जाएगा, ठीक है, समझ गए होंगे। विशेषण किसे कहते हैं जी, उदाहरण के साथ समझ गए होंगे फ्रेंड्स। अब चलिए विशेषण के भेद कहते हैं। तो विशेषण के मुख्य रूप से कितने भेद होते हैं, तो आपका चार भेद होते हैं। कौन कौन, तो गुणवाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और सार्वनिक सार्वनामिक विशेषण, ठीक है। ये चार प्रकार के विशेषण होते हैं, गुणवाचक, परिणामवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। अब चलिए इससे संबंधित प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है फ्रेंड्स आपका कौन सा शब्द विशेषण है, इसमें से आपको छांटना है कि विशेषण कौन सा शब्द है। तो मात्र, खर्च, निपट या चुपचाप। चलिए ये सब प्रश्न पूछा जा सकता है। गेस करिए इसका राइट आंसर क्या होगा बाईस का। इसमें विशेषण कौन है, right answer option number C हुआ निपट। निपट मतलब क्या था, कहते हैं बिल्कुल निपट मतलब होता है क्या, पूरा, यानी ये निपट मूर्ख है, यानी कि विशेषता बताता है। निपट मतलब क्या होता है, संपूर्ण होता है, पूर्ण होता है। नहीं किसी को कहता है ये निपट गवार है, निपट मूर्ख है, इस तरह से बोला जाता है। तो देखिए ये निपट है जो आपका इसमें विशेषण है। अगला शब्द सवाल को देखिए, थोड़ा पानी दीजिए, इस वाक्य में थोड़ा शब्द क्या है। अब देखिए थोड़ा पानी दीजिए तो इसमें क्या हो जाएगा, तेईस नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा, गेस करें। तो तेईस नंबर सवाल का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ये क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा। पानी मांग रहा है फ्रेंड्स, तो पानी थोड़ा ज्यादा, तो पानी की विशेषता बता रहा है ना, एक आपका क्वांटिटी बता रहा है, तो थोड़ा पानी दीजिए, इसमें आपका थोड़ा जो हो जाएगा आपका विशेषण हो जाएगा। अगला सवाल को देखते हैं कि संस्कृति का विशेषण क्या होगा। इस संस्कृति का विशेषण बनाइएगा तो क्या होगा, तो 24 का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स सांस्कृतिक हो जाएगा, ठीक है। संस्कृति का विशेषण क्या होता है, सांस्कृतिक होता है। इस टाइप से एक सवाल पूछा जाएगा, जैसे चाचा का आपका विशेषण क्या होगा, तो चचेरा हो जाएगा। फूफा का विशेषण क्या होगा, फुफेरा हो जाएगा। मामा का विशेषा क्या विशेषण होगा, तो ममेरा हो जाएगा। इस टाइप से पूछा जाता है। तो इसी तरह से देखिए याद रखिएगा, संस्कृति का विशेषण क्या होगा, तो सांस्कृतिक हो जाएगा। 24 का right answer option number D हो गया। 25 नंबर सवाल को देखिए, 25 नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से विशेषण शब्द का चयन कीजिए। इसमें से विशेषण शब्द आपको छांटना है 25 नंबर सवाल का। तो पैतृक है, प्रमाण है, पिता है और मर्द है। तो 25 का जो करेक्ट आंसर होगा पैतृक है जो राइट आंसर होगा। पैतृक है जो क्या है आपका विशेषण है। सवाल नंबर 26 को देखिए, आदर शब्द से विशेषण बनेगा। चलिए बताइए, आदर से आपका विशेषण बनाइएगा तो क्या होगा, गेस करिए।
आदरकारी, आदरपूर्वक, आदरणीय या इनमें से कोई नहीं। तो आदर से जब विशेषण बनाइएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, तो क्या हो जाएगा? 26 का हो जाएगा आदरणीय। आदर से विशेषण बनाएगा तो क्या होगा? आदरणीय हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर 27 को देखिए। सवाल नंबर 27 है, पीड़ित शब्द क्या है? चलिए गेस कीजिए, पीड़ित शब्द क्या है 27 का? तो पीड़ित शब्द है जो आपका संज्ञा के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रखिएगा पीड़ित, ठीक है, पीड़ित शब्द है जो क्या है, संज्ञा के अंतर्गत आएगा। जैसे पीड़ित कहने का अर्थ होता है कि क्या, जो दुखी है, कोई व्यक्ति दुखी है सभी तरह से, उसको क्या कहते हैं, या किसी को कोई सताया है, तड़पाया है, तो उसको हम लोग पीड़ित कह सकते हैं, ठीक है। तो पीड़ित है जो संज्ञा है, याद रखिएगा। चलिए 28 नंबर सवाल को देखें। 28 नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? पुनः छाटे, इसमें विशेषण कौन है 28 का? तो 28 का भी मैंने बताया था फ्रेंड्स, फूफा का क्या होता है? फुफेरा, याद रखिए। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी है जो ये विशेषण है। चाचा का क्या हो जाएगा? चचेरा, ठीक है। उसी तरह से फूफा का फुफेरा। तो सौंदर्य, बेकारी और वृक्ष, ये सभी विशेषण नहीं है, जबकि आपका फुफेरा है जो क्या है, विशेषण है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं, 29 नंबर सवाल को देखते हैं। 29 नंबर सवाल आपका है कि किस वाक्य में अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है। चलिए इसमें अपना दिमाग लगाइए। देखिए अच्छा शब्द का प्रयोग सभी वाक्य में हुआ है, लेकिन किसमें विशेषण के रूप में हुआ है, गेस कीजिए। तुमने अच्छा किया जो आगे, क्या इसमें है? यह स्थान बहुत अच्छा है, क्या इसमें है? अच्छा तुम घर जाओ, क्या इसमें है? या अच्छा है वह अभी आ जाए, किसमें आपका विशेषण शब्द का प्रयोग हुआ है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यह स्थान बहुत अच्छा है। देखिए स्थान की विशेषता बता रहा है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी 29 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 30 नंबर सवाल को देखिए कि इनमें से एक क्रिया विशेषण है। चलिए अब क्रिया विशेषण से कुछ प्रश्न देखें। क्रिया विशेषण कौन है इसमें? तो जो क्रिया की विशेषता बताता है उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। तो तीस का right answer option number A हो जाएगा। वह धीरे से बोलता है, देखिए धीरे क्या है, क्रिया है, और इसका सॉरी बोलना, बोलना है जो क्या है फ्रेंड्स आपका, बोलना है जो आपका क्रिया है, लेकिन यह धीरे से बोलता है, तो देखिए बोलना का विशेषण बता रहा है, विशेषता बता रहा है, क्रिया का बता रहा है, तो ये आपका क्रिया विशेषण, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वह जैसे वह धीरे धीरे चलता है, तो धीरे धीरे चलता है, इसमें धीरे धीरे क्या हो गया, क्रिया हो गई, विशेषण हो गया, क्योंकि क्रिया की विशेषता बता रहा है। अगला सवाल को ले, पशु शब्द का विशेषण क्या होगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पशु का जब विशेषण बनाइएगा तब पार्श्विक होता है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। पशु तो पशुपति ये सब गलत है, ध्यान रखिएगा, ये सवाल हो सकता है वो पूछा जाए। इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर होगा, पशु का विशेषण पार्श्विक हो जाता है। संस्कृति का विशेषण सांस्कृतिक हो जाता है, चचे चाचा का विशेषण चचेरा हो जाता है। इस सब टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बत्तीस नंबर सवाल, दर्पण एक मासिक पत्रिका है में विशेषण क्या है, बताइए। दर्पण एक मासिक पत्रिका है, तो क्या इसमें विशेषण कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बत्तीस का गेस कर लिए होंगे आप लोग, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मासिक, क्योंकि दर्पण एक मासिक कैसा पत्रिका है तो मासिक है, अगर साप्ताहिक रहेगा तो साप्ताहिक इसमें विशेषण हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से option number B correct answer है। सवाल नंबर तैंतीस को देखें, तैंतीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित संज्ञा विशेषण जोड़ी में कौन सा सही नहीं है, ठीक है। देखिए इधर एक साइड संज्ञा है, एक साइड विशेषण है, तो कौन सा जोड़ी सही नहीं है, तो बीस का विषैला, ये तो बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। पिता का, पहले आप लोग गेस कर लें कौन सा इसका राइट आंसर होगा। दूसरा है पिता का पैतृक, ठीक है, पिता का है जो पैतृक है तो ये भी आपका सुमेलित है, पिता का जो बनेगा विशेषण पैतृक, ये सब याद रखिएगा। बीस का विषैला, पिता का पैतृक। उन्नति के उन्नत, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है कि उन्नति का विशेषण क्या होगा, तो उन्नत होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब बच गया प्रांत का प्रांतिक, ये है जो आपका सही नहीं है, प्रांत का प्रांतिक आपका जो विशेषण नहीं होता है, बाकी तीनों सही है, तो ये सब याद रखिएगा। बीस का अगर जो बनाइएगा विशेष विशेषण तो क्या होगा, विषैला हो जाएगा, पिता का पैतृक हो जाएगा, उन्नति का उन्नत हो जाएगा। सवाल नंबर सवाल नंबर चौंतीस को देखिए, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है। चलिए अब क्रिया विशेषण देखिए इसमें कौन सा है, अभी मैंने बताया था फ्रेंड्स। देखिए आ गया चौंतीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, गेस कर लिए होंगे आप लोग, डी हो जाएगा। धीरे धीरे, जैसे वह धीरे धीरे बोलता है, वह धीरे धीरे चलता है, तो देखिए बोलना और चलना का एक क्रिया क्रिया है, उसका विशेषता धीरे धीरे बता रहे थे, क्रिया विशेषण हो जाएगा। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, पैंतीस नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित शब्दों का विषम संयोजन कौन सा है, निम्नलिखित शब्दों का विषम संयोजन इसमें कौन सा है। चलिए इसमें देखिए दिमाग लगाइए, रस्सी तद्भव शब्द है, गेस करें, सरकारी फारसी शब्द है, लीची तुर्की शब्द है, पुरोहित तत्सम शब्द है। आप लोग गेस कर लिए होंगे फ्रेंड्स इसमें विषम कौन है, तो देखिए आपका ये सही है, रस्सी है जो तत्सम शब्द है, सरकारी है जो फारस, फारसी शब्द है, लीची तुर्की शब्द नहीं है, क्योंकि बताया था फ्रेंड्स चाय और लीची, चाय और लीची है जो चीन से, से लिया हुआ शब्द है, चीनी शब्द है, ठीक है। देखिए इसमें ट्रिक से बताया था, चाय में च आ रहा है तो चीनी का शब्द हो गया, लीची में भी च आ रहा है तो चीनी का, तुर्की का नहीं है। और पुरोहित है जो तत्सम शब्द है। तो देखिए इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैसे इसमें क्वेश्चन है कि निम्नलिखित शब्दों का विषम संयोजन कौन है, तो यही है ना, लीची है जो तुर्की का शब्द नहीं है, कहाँ का है फ्रेंड्स, तो ये चीन का है। छत्तीस नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, छत्तीस का अभी हम लोग देख लिए फ्रेंड्स, पैंतीस छत्तीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित वाक्य में अकर्मक क्रिया है, अकर्मक क्रिया इसमें कौन सा है, किसमें हो जाएगा फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है छत्तीस का। तो इसका देखिए, मैं बालक को जगवाता हूँ, राम पत्र लिखता है, मदन गोपाल को हंसा रहा है, गेहूं पीस रहा है। देखिए इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, इसमें है जो अकर्मक क्रिया है, ये गेहूं पीस रहा है, इसमें कर्म आ ही नहीं रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। मैं बालक को जगाता हूँ, बालक आ रहा है, कर्म आ रहा है फ्रेंड्स। फिर आपका है राम पत्र लिखता है, तो इसमें भी कर्म आ रहा है, ठीक है।
और इसमें मदन गोपाल को गोपाल भी आ रहा है, लेकिन गेहूं पीस रहा है, देखिए तो इसमें आ रहा है कर्म, नहीं आ रहा है, इसलिए अकर्मक क्रिया हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसे जिसमें आपका कर्म नहीं आता है फ्रेंड्स तो क्या हो जाएगा, कर्मक क्रिया हो जाएगा, और जिसमें कर्म आता है तो उसमें क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया हो जाएगा। तो ये आपका अकर्मक क्रिया का उदाहरण, गेहूं पीस रहा है, मैं सो रहा हूँ, अकर्मक क्रिया है, वह हंस रहा है, अकर्मक क्रिया है, ठीक है। अब चलिए सवाल नंबर सैंतीस को देखिए। सैंतीस नंबर सवाल, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द विशेषण है। चलिए फिर इसमें छाटे विशेषण, तो मीठा से क्या बनता है, मिठास, तो मिठास ही जो आपका विशेषण है, ठीक है, याद रखिएगा ये सवाल बार बार रिपीट होता है, मिठास इसका करेक्ट आंसर होगा। अड़तीस नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है। अब ये बहुत ज़्यादा वीवीआई इसको कह सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, बहुत टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है, गेस कीजिए सकर्मक क्रिया कौन है, इसमें से कौन सा क्रिया है जो हमेशा कर्म लेकर के आता है। गेस करें अड़तीस का, अड़तीस का जो करेक्ट आंसर गेस करें, ऑप्शन ए में सोना, हंसना, रोना, लिखना, राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, लिखना। अब देखिए सोना, मैं सो रहा हूँ, इसमें कर्म आ रहा है, नहीं आ रहा है, हंसना, मैं हंस रहा हूँ, नहीं आ रहा है, रोना, मैं रो रहा हूँ, इसमें भी नहीं आ रहा है, लेकिन लिखना, अगर वो कहते हैं फ्रेंड्स कि वह लिख रहा है, तो लिख रहा है तो क्या कुछ तो जरूर लिख रहा होगा, पत्र लिख रहा है, ठीक है, कुछ तो लिखेगा, यानी लिखना है जो आपका सकर्मक क्रिया का उदाहरण है, इसको माइंड में फिट कर ले फ्रेंड्स, कभी भी पूछा जा सकता है। बाकी ये सब ये जो नहीं है, तो लिखना है जो कैसा क्रिया है, तो सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। चलिए सवाल नंबर उनचालीस को देखें कि निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है, अनुकरणात्मक नहीं है, इसको आप कॉमन सेंस से लगा सकते हैं। अनुकरणात्मक में क्या होता है, बार बार रिपीट होता है फ्रेंड्स, तो देखिए हिनहिनाना में तो हो रहा है, मिमियाना हो रहा है, फड़फड़ाना हो रहा है, अनुकरण इसमें तो बार बार हो रहा है, जैसे हिनहिनाना, मिमियाना, फड़फड़ाना, लेकिन झूठलाना में हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो ये आपका अनुकरणात्मक क्रिया नहीं है, ठीक है। Right answer option number B हो जाएगा। तो ये तो पकड़ लीजिएगा, हिनहिनाना है, मिमियाना है, फड़फड़ाना है, बड़बड़ाना है, टेटियाना है, तो इसमें देखिए बार बार जब अनुकरण होता है शब्द का तो उसके अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। तो झूठलाना इसका करेक्ट आंसर। चालीस नंबर सवाल को देखें तो वह किधर गया, इस वाक्य में किधर शब्द है, वह किधर गया इस वाक्य में किधर है जो क्या है, कौन सा सर्वनाम का उदाहरण है। तो चालीस नंबर सवाल का सी हो जाएगा फ्रेंड्स, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, सॉरी स्थानवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। वह किधर गया, ठीक है, तो किधर गया मतलब स्थान का करा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर इकतालीस को देखिए, शक्ति से बनने वाला विशेषण क्या होगा, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो शक्ति से जो आपका विशेषण बनेगा शाक्त होगा, याद कर लिए फ्रेंड्स, इसको माइंड में फिट कर लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर बी, शक्ति से क्या होगा, शाक्त हो जाएगा। चलिए अगला सवाल है आपका बयालीस नंबर सवाल है, इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है। चलिए अब गुणवाचक विशेषण से आपको छांटना है। बयालीस नंबर सवाल का क्या हो जाएगा, चौगुना तो संख्यावाचक हो जाए हो जाए परिणामवाचक हो जाए, तीन भी संख्या हो जाए, कुछ हो जाए, निश्चयवाचक। नया देखिए, नया पुराना कोई भी वस्तु का एक गुण बता रहा है, ऑप्शन नंबर बी गुणवाचक विशेषण ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नया, बयालीस का। तैतालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, तैतालीस नंबर सवाल आपका है कि काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? चलिए बताइए, गेस करिए। काम का जो नाम बताता है उसको क्या कहते हैं? तो तैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी क्रिया कहते हैं। याद कर ले, काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो क्रिया कहते हैं। अब चलो देखिए यहाँ पर एक पॉइंट और याद रखें, क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। आपका एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं, धातु कहते हैं, या और ऑप्शन में दिया जाएगा कुछ भी फ्रेंड्स। तो क्रिया का जो मूल रूप होता है उसे क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। और काम के नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो क्रिया कहते हैं, ठीक है। और देखिए ये सब प्रश्न को फ्रेंड्स मैं अपने वेबसाइट पे सजा करके दे दे रहा हूँ, दे दे रहा हूँ। उसका लिंक भी आप लोग को मैं दे दे रहा हूँ, आप लोग को पता भी होगा। तो आपको जब भी जी मन करे, जब भी करे, एग्जाम के पहले अभी से रिपीट करते रहिएगा तो हमेशा के लिए याद हो जाएगा। जब भी जी करे फ्रेंड्स वहाँ पर जा करके ये सब प्रश्न को आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए डिमांड करते थे तो इससे अच्छा है कि मैं वेबसाइट पर कर देता हूँ फ्रेंड्स, वहाँ पर आपका पड़ा रहेगा। वहाँ पर जब भी जाए वेबसाइट खोल करके आप पढ़ाई करें और वहाँ पर आपको पैसा नहीं लगेगा। वेबसाइट का नाम आप लोग को पता होगा फ्रेंड्स, जीके लिखिएगा और मास्टर माइंड, ठीक है, इतना ही आपको लिखना है गूगल में तो आ जाएगा मेरा होम पेज। उस पर क्लिक करिएगा, ये जो जीके मास्टर माइंड लिखा रहेगा इस पर क्लिक करिएगा तो मेरा वेबसाइट खुल जाएगा। इसमें आपको सिलेबस मिलेगा, लाइव क्लास का मॉक टेस्ट का प्रैक्टिस सेट मिलेगा, फिर आपका अकॉर्डिंग टू सिलेबस फिजिक्स का डाले वो मिलेगा, हिंदी का मिलेगा, सब मिलेगा, वहाँ पर ढूंढिएगा सब मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। नहीं तो इसका डायरेक्ट लिंक भी आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए सवाल नंबर चौवालीस को देखें कि चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में उड़ रही क्रिया किस प्रकार की है? चलिए बताएं, चौवालीस नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इसमें ये जो उड़ रही क्रिया हो जाएगी फ्रेंड्स अकर्मक क्रिया हो जाएगी, ठीक है, आकाश में उड़ रही है। ऑप्शन नंबर ए चौवालीस का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, सकर्मक नहीं होगा, ठीक है। आकाश में उड़ रही है तो ये क्या हो जाएगा? अकर्मक क्रिया के अंतर्गत आएगा। चलिए सवाल नंबर पैंतालीस को देखिए, पैंतालीस नंबर सवाल है आपका कि जिस क्रिया की रचना संज्ञा, सर्वनाम अथवा विशेषण के आधार पर की जाती है उसे क्या कहते हैं? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि जो जिस क्रिया की रचना संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के आधार पर की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स गेस करें, पैंतालीस का correct answer option number D हो जाएगा, नाम धातु क्रिया कहते हैं। याद कर लें कि जिस क्रिया की रचना संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के आधार पर होता है उसे नाम धातु क्रिया कहते हैं। चलिए अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स कि मैं खाना खा चुका हूँ, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित कीजिए। तो मैं खाना खा चुका हूं इसमें कौन सा होगा, गेस करिए। छियालीस नंबर सवाल का, तो मैं खाना खा चुका हूं यानी कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स, तो क्या हो जाएगा, पूर्णभूत हो जाएगा ना। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। मैं खाना खा चुका हूं तो क्या हो जाएगा, ये पूर्णभूत हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं कि किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है, ठीक है, यानी प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में कर रहा है फ्रेंड्स, तो कौन हो जाएगा, इसका क्या होगा, उसने पुस्तक पढ़ी, उसने पुस्तक पढ़ी है, उसने पुस्तक पढ़ी थी, उसने पुस्तक पढ़ी होगी। राइट आंसर होगा सामान्य भूत में फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, उसने पुस्तक पढ़ी है जो सामान्य भूत में आ जाएगा। सैंतालीस का ए हो जाएगा। अड़तालीस नंबर सवाल को देखें कि विशेषण की विशेषता बतलाने वाले शब्द को क्या कहा जाता है। चलिए देखिए, विशेषण है तो किसी संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताता है, लेकिन जो विशेषण के ही विशेषता बताए उसे क्या कहता है, ये भी जानना बहुत जरूरी है, तो उसे हम लोग प्रविशेषण कहते हैं। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर उनचास को देखिए फ्रेंड्स, उनचास नंबर सवाल आपका है कि वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इस वाक्य में किस कारक का चिन्ह है। अभी मैंने बताया था फ्रेंड्स, जब जहाँ पे जुदाई होता है तो कौन सा कारक हो जाएगा आपका, अपादान कारक ना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए इस वीडियो का लास्ट सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। राम लिपिक से पत्र लिखवाता है, राम है जो लिपिक से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में लिखवाता है क्रिया का कौन सा रूप है, तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, गेस करें तो क्या हो जाएगा, प्रेरणार्थक क्रिया हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर सी। बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, राम लिपिक से पत्र लिखवाता है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है सवाल, तो ये प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। ये पचास प्रश्न था फ्रेंड्स, बिल्कुल सिलेबस के अनुसार से। पुनः आप एक, एक बार देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक मिनट देख लें, मैं सिलेबस के अनुसार ही कोशिश कर रहा हूँ फ्रेंड्स। क्या करते हैं, बहुत क्या करें, टाइम बहुत ज़्यादा लगता है क्वेश्चन टाइप करने में फ्रेंड्स, ठीक है, और फिर आपका लाइव क्लास का भी क्वेश्चन टाइप करना पड़ता है, उसके बाद में प्रैक्टिस सेट भी करना पड़ता है, तो समय नहीं मिल पाता है, ठीक है। लेकिन कोशिश करूंगा फ्रेंड्स, समय इसका एग्जाम का डेट बढ़ गया है तो कोशिश करूंगा एग्जाम तक सभी का मैं according to syllabus topic wise आपको बना करके प्रोवाइड करा दूँ। तो आज हम लोग देख लिए, कहाँ तक देख लिए फ्रेंड्स आपका, आज हम लोग देख लिए यहाँ तक। इसके पहले तो हम लोग देख लिए थे, आज हम लोग देखिए कहाँ से देखिए, कारक देखिए, सर्वनाम देखिए, विशेषण देखिए और क्रिया विशेषण देखिए और थोड़ा बहुत क्रिया से देखें। ये आपको हम लोग दो, दो चार पाँच टॉपिक से प्रश्न के लिए थे, इसमें से कुछ प्रश्न और बनते हैं फ्रेंड्स, तो अगले वीडियो में जब अवयव और निपात से क्वेश्चन मैं करवाऊंगा और वाक्य रचना से, तो उसमें मैं शामिल कर करके आप लोग करवा दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो साढ़े आठ बजे आप लोग लाइव क्लास में जरूर जुड़िएगा। तो मिलते हैं साढ़े आठ बजे फ्रेंड्स। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।